गाजियाबाद, भोजपुरी एक्ट्रेस आकांक्षा दुबे की मौत के केस में गायक समर सिंग को गिरफतार किया गया है। वारानसी क्राइम ब्रांच और गाजियाबाद पुलिस की टीम ने राजनगर एक्स्टेंशन की चाम्स कैसल सोसाइटी में गुरुवार रात छापे मारी की। समर के साथ कुछ अन्य लोगों को भी पूछताच के लिए हिरासत में लिया गया है। इस दोरान समर अपने चेहरे को छिपाने के साथ किसी भी सवाल का जवाब नहीं दे रहा था। उससे आकांक्षा से जुड़े कई सवाल किये गए लेकिन वह बिना कुछ बोले पुलिस के साथ चला गया। पुलिस के अनुसार उसने अपने लुक को कुछ बदला था। जि बताया गया कि समर दो-तीन दिनों से फ्लैट में रुका था। पुलिस ने गुरुवार रात चापे मारी की तो वह रुपए और कुछ सामान लेकर भागने की फिराक में था। मुंबई, उत्तराखंड, नोएडा के बाद यहां पहुंची पुलिस-पुलिस सूत्रों के अनुसार, आकांक्षा की मौत के बाद से समर सिंग फरार हो गया था। वह पहले नवी मुंबई होकर उत्तराखंड, फिर नोएडा और अंत में अपने रिष्टेदार के घर पह गमरे में मिला था, उनकी माने हत्या का भी शक्जताया था। लिव-इन रिलेशन में रहे समर पर आकांक्षा को परेशान करने का भी आरोप है। इस मामले में आकांक्षा परिवार लगातार पुलिस की वर्किंग पर भी सवाल उठा रहा था। कोफिया नेटवर्क फेल रहा या कोई और बात थी जो स्थानिय पुलिस को सूचना नहीं मिली। यहां तक कि सुसाइटी में यदि कोई व्यक्ति आकर रुक रहा है।